कक्षा पाँच, कारक। बच्चों, आज हम कारक के विषय में पढ़ेंगे। कारक को पहचानने के लिए सबसे पहले मैं कुछ वाक्य पढ़ रही हूँ। वृक्ष हमारे मित्र हैं। वृक्ष पर पक्षी का घोंसला होता है। माली फूलों से माला बनाता है। इस वाक्य में पर, का, से ऐसे चिन्ह हैं जिनसे वाक्यों का अर्थ समझ में आ रहा है। ये कारक चिन्ह हैं। संज्ञा या सर्वनाम के जिस रूप से उसका संबंध क्रिया अथवा वाक्य के अन्य शब्दों से जाना जाता है, उसे कारक कहते हैं। बच्चों, कारकों की पहचान उनके चिन्हों से या अर्थ से होती है। कारक चिन्हों को विभक्ति या परसर्ग भी कहते हैं। जैसे वह चम्मच से खाता है, से हटाने पर वह चम्मच खाता है, अर्थात इसका अर्थ जो है वो बिगड़ जाएगा। इसलिए जब हम यहाँ पे लगाएंगे से, तब इसका अर्थ जो है वो स्पष्ट होता है कि वह चम्मच से खाता है, यानी वह कैसे खा रहा है, चम्मच से खा रहा है। कारक क्या है और उसके विभक्ति चिन्ह क्या है वो मैं आपको बताती हूँ। कर्ता ने, कर्म को, करण से या द्वारा, संप्रदान के लिए को, अपादान से अलग होना। यहाँ पे करण में भी से है और अपादान में ही से है। अपादान से का अर्थ होता है मतलब जिससे दूरी प्रतीत हो, जैसे पेड़ से पत्ता गिरता है, यानी पेड़ से पत्ता अलग हो रहा है, इसलिए यहाँ पे अपादान कारक होगा। ठीक है। संबंध का, के, की, रा, रे, री, अधिकरण में, पर, संबोधन हे, अरे। अब थोड़ा इसे हम विस्तार से समझ लेते हैं। कर्ता कारक क्या है? कर्ता कारक काम को करने वाला कर्ता कहलाता है। जैसे बच्चा खेल रहा है, यहाँ पे कौन खेल रहा है? बच्चा। यहाँ कर्ता कौन है? बच्चा है। तो कर्ता क्या होगा? बच्चा होगा। कर्म कारक, कर्ता के काम का प्रभाव जिस पर पड़ता है उसे कर्म कारक कहते हैं। जैसे दिव्या ने तोते को उड़ाया। दिव्या ने किसको उड़ाया? तोते को उड़ाया। ठीक है, तो यहाँ कर्म क्या है? यहाँ कर्म तोता है, क्योंकि दिव्या जो काम कर रही है उसका प्रभाव किस पर पड़ रहा है? कर्म पर पड़ रहा है। ठीक है, इसलिए यहाँ पे तोता जो है वो कर्म होगा।
करण KAARAK, काम को पूरा करने में जो सहायता करे वह करण KAARAK होता है। जैसे बच्चा चश्मे से किताब पढ़ता है या बच्चा कलम से लिख रहा है। किससे लिख रहा है? कलम से लिख रहा है। या किससे पढ़ रहा है? चश्मे से पढ़ रहा है। यहाँ पढ़ाई करने में सहायक चश्मा करण KAARAK है। संप्रदान KAARAK, जिसके लिए काम किया जाए या जिसको कुछ दिया जाए वह संप्रदान कहलाता है। जैसे माँ बेटी के लिए बस्ता लाई। किसके लिए लाई? बेटी के लिए लाई। अतः यहाँ बेटी जो है वो संप्रदान KAARAK है। अपादान KAARAK, जहाँ से वस्तु अलग होती है वह अपादान KAARAK होता है। बच्चों, करण KAARAK और अपादान KAARAK ये दोनों को समझना बहुत ही आवश्यक है। जहाँ पे वस्तु के साथ उसका जुड़ाव हो, जैसे बच्चा कलम से लिखता है, बच्चा चश्मे से किताब पढ़ता है, वहाँ पे क्या होगा? वहाँ पे करण KAARAK होगा। लेकिन जहाँ दोनों में अलगाव दिखता है, जैसे वह SCHOOL से आ रहा है, ठीक है, या जैसे हाथ से पेंसिल गिरी, हाथ से पेंसिल गिरी यानी हाथ से पेंसिल क्या हो गया? अलग हो गया, तो यहाँ पे क्या होगा? हाथ से ये अपादान KAARAK होगा। संबंध KAARAK, जहाँ दो के बीच संबंध बताया जाए वहाँ संबंध KAARAK है। जैसे मधु के पिता डॉक्टर हैं। किसके पिता डॉक्टर हैं? मधु के। यहाँ मधु संबंध KAARAK है। अधिकरण KAARAK, शब्द के जिस रूप से काम के होने के स्थान का पता चले उसे अधिकरण KAARAK कहते हैं। जैसे अध्यापिका जी कुर्सी पर बैठी हैं। कहाँ बैठी हैं? कुर्सी पर बैठी हैं, यानी कुर्सी पर। यहाँ बैठने का स्थान क्या है? कुर्सी है, इसलिए कुर्सी अधिकरण KAARAK है। संबोधन KAARAK, जिस शब्द से किसी को पुकारा या बुलाया जाए उसे संबोधन KAARAK कहते हैं। जैसे हे राम रक्षा कीजिए, कभी-कभी बोलते हैं ना, ऐसे शब्द जो हैं वो संबोधन KAARAK, यानी हम लोग वो बोल के संबोधन करते हैं, ठीक है। यहाँ हे राम संबोधन KAARAK है। अरे इधर आओ, यानी अरे मतलब क्या, किसी को बुला रहे हैं, अरे इधर आओ, इसलिए यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे संबोधन KAARAK होगा।
अरे मनसुख, तुम यहाँ क्या कर रहे हो? ठीक है, तो यहाँ पे अरे क्या हुआ, अरे मनसुख को संबोधित कर रहा है। संबोधन कारक में संज्ञा के बाद संबोधन चिन्ह भी लगाया जाता है। उसी प्रकार कर्म कारक और संप्रदान कारक में कुछ अंतर होता है। जैसे कर्म कारक और संप्रदान कारक दोनों में को चिन्ह लगाया जाता है, किंतु दोनों में अंतर है। यदि किसी को कुछ दिया जाता है तो वहाँ संप्रदान कारक होता है। जैसे साक्षी ने फलों को काटा, यहाँ पे क्या होगा, कर्म कारक होगा। लेकिन उसने पिताजी को फल दिए, यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ पे संप्रदान कारक होगा। इस तरह से हम कारक चिन्ह और कारक के विषय में जानेंगे कि कब उपयोग, कहाँ उपयोग, कैसे किया जाता है।